हेल्थ से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए देखते रहिए antas Yog. आज की वीडियो में हम antas Yog के अमेजिंग फिटनेस रिजल्ट के बारे में बता रहे हैं। हम मिलवा रहे हैं आपको सुदेश गुलाटी जी से, जिनकी उम्र साठ प्लस है और जब उन्होंने सेंटर में एडमिशन लिया था तब वो ठीक से चल भी नहीं पा रही थी और वो स्टिक लेके चलती थी, लेकिन उन्हें पता ही नहीं चला कब उनकी स्टिक छूट गई। आज वो बीस प्लस, चालीस प्लस वालों के साथ नॉर्मल वर्कआउट कर रही हैं। देखते हैं किस प्रकार का वो वर्कआउट कर रही हैं। देखते रहिए antas Yog. हेलो सुदेश गुलाटी जी, आप कैसा फील कर रहे हो antas Yog ज्वाइन करने के बाद?
मुझे मैं antas Yog की संचालिका इंदु मैडम आपको नमस्कार और Thanks बोलती हूँ कि जब से मैंने ये ज्वाइन किया है मैं बहुत पॉजिटिव और मोटिवेटेड फील कर रही हूँ।
नमस्ते।
और जब मैं आई थी तो स्टिक से आती थी, अब मैं इंडिपेंडेंट आ जा सकती हूँ। Thanks thanks ma'am, thanks so much.
जोरदार तालियों के साथ। Thank you, thank you so much. अगर आप भी किसी भी तरह के घुटने के दर्द से परेशान हैं या लेग अर्थराइटिस से, तो इस प्रकार का वर्कआउट अपनी डेली रूटीन में ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि घुटने के दर्द की समस्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। इसका प्रमुख कारण जीवन शैली में बदलाव एक खास वजह है। तो आप भी अपनी जीवन शैली में थोड़ा सा परिवर्तन कीजिए और दस मिनट अपने आप को दीजिए मॉर्निंग टाइम्स में और देखिए। अगर आप भी घुटने के दर्द से बचने के लिए किसी प्रकार की मेडिसिन या दवाई का प्रयोग कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए। लगातार पेन किलर खाकर दर्द से बचना सही नहीं है, मेडिकली ये गलत है। इससे साइड इफेक्ट हो सकता है, आपकी किडनी और बाकी ऑर्गन्स पर इसका असर हो सकता है। आपको ये भी बता दें कि आप दर्द का इलाज कर रहे हैं, बीमारी का नहीं। दर्द तो बीमारी का एक लक्षण है, इसीलिए इन सभी एक्सरसाइज को अपनी डेली रूटीन में शामिल करके आप घुटने के दर्द से, कमर के दर्द से आराम से राहत पा सकते हैं। सुदेश गुलाटी जी जो साठ प्लस हैं, वो पहले घुटने के दर्द की वजह से और कमर के दर्द की वजह से इस प्रकार की एक्सरसाइज नहीं कर सकती थी, लेकिन प्रतिदिन के अभ्यास से अब वो सभी एक्सरसाइज कर पा रही हैं। जैसा कि आप सामने वीडियो में देख रहे हैं, धीरे धीरे इनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ रहा है। स्टार्टिंग में इनको सिर्फ चेयर पर बिठा के एक्सरसाइज कराई जाती थी, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे कि आप सामने पीछे देख रहे हैं, ट्वेंटी प्लस, फोर्टी प्लस और मैं खुद फिफ्टी प्लस के साथ इजीली ये वर्कआउट कर पा रही हैं।
सेहत के सुखों का दीपक चारों दिशा जले।
शक्ति स्वास्थ्य के सुख की पवन ये चारों ओर चले।
सेहत के सुखों का दीपक चारों दिशा जले।
शक्ति स्वास्थ्य के सुख की पवन ये चारों ओर।
ध्यान रहे, अगर आपका पैर मुड़े नहीं और दर्द हो तो ये साफ माना जा सकता है कि पैर में तकलीफ है। नी मसल्स को स्ट्रांग बनाने के लिए आप इस प्रकार की एक्सरसाइज करें, इससे आपके पूरे लेग्स को स्ट्रेंथ मिलेगी। ध्यान रहे, अपने बढ़ते हुए वेट को कंट्रोल में रखें, क्योंकि ज़्यादा वेट होने से दर्द ज़्यादा हो सकता है और जहाँ तक संभव हो धूप लेते रहें।
योग रोग को हरता है ये ऊर्जा की पहचान। तन मन में ये चेतना भरता योग है अपनी शान।
योग करोगे तो होगा पल में दुखड़ों का निदान। संयम धैर्य मन में होगा, जन जन हो बलवान।
धूप मुश्किलों की योग से बनकर सांझ ढले। सकल सृष्टि में शांति फैले, योग की बेल फले। आओ योग के संग चले, आओ योग के संग चले, चलो योग के संग चले, आओ योग के संग चले। योग दिवस की शुभ बेला महके हर फुलवारी। हर कोई पा जाए ताजगी कर लो तैयारी।
घर घर जाकर अब है हमको ये ही बात बतानी। योग की महिमा रूपी गंगा विश्व में है ये बहानी।
गूंज तराना मधुर निराला योग की बात चले।
योग साधना की सीढ़ी है, योग में आओ ढले। आओ योग के संग चले, आओ योग के संग चले, चलो योग के संग चले, आओ योग के संग चले, चलो योग।